असलाम अलेकुम स्टुएंट्स, नेक्चर 8.8 के साथ आज हम बात शिरू करने लगे हैं, ये कल हमने केरेक्टरिस्टिक्स अफ साउंड पर बात खत्म की हैं, और आज हम डॉपलर एफेक्ट स्टडी करने वाले हैं और आज हम डॉपलर एफेक्ट उस साइंटिस्ट के नाम पर इसका नाम रखा गया है, जिसने इसे फर्स टाइम डिसकावर किया था, और स्ट्रिया के साइंटिस्ट हैं ये, और पूरा नाम इस वत मेरे जह में नहीं, साइमन डॉपलर थे या कोई और डॉपलर थे, तो इन् के नाम पर इसे डॉपलर एफेक्ट कहते हैं, according to डॉपलर एफेक्ट, apparent change in the frequency of a sound signal या कोई और signal, due to the motion of source or the listener, is called डॉपलर एफेक्ट, डॉपलर एफेक्ट में होता ही है कि सम्टाइम्स जैसे कि कुछ केसे हो सकते हैं, फर्स करें कि ये एक गाड़ी है, अच्छा अब इस गाड़ी में यहां कोई फर्स करें, ये एम्बूलेंस पर जैसे आपने हूटर लगा होता है ना उपर, ये हूटर लगा हुआ है, और इसकी वॉइस सिंगनल एमिट हो रहा है, टिक है इसकी स्पीड हेवी, आवास का सिंगनल जो होता है जो टूनू, तूनू, उसकी उपनाँ, उपर ऑसकी अवास आती है, उस सिंगनल की मैं बात करू हूँ कि फर्स करो कि एक, एम्बूलेंस में से एक साउंड सिंगनल ठीक अच्छा यह जो लिस्टनर है इसे जाहर है कि यह आवा सुनाई देगी इस लिस्टनर की स्पीड इस वत फर्स करो कुछ भी है मैं उसको गर कभी होगी तो उसका नाम है वी एल लगूंगा यह निए विलाउस्टी ओफ लिस्टनर अब कितने किसम के केसे हो सकते हैं फर्स करें कि यह एम्बोलेंस रुकी हुई है और इसमें से आवास का सिगिनल स्पीड वी से मूव हो रहा है और उसकी एक आवास आ रही है और यह जो लिस्टनर है यह इस एम्बोलेंस की तरफ मूव करता है यह तो पहला केस हो गया जिसमे listener इसका नाम में रख देता हूँ source जिसमें से आवाज जनरेट हो रही है वो source अच्छा मैं यह कहना चा है रहा हूं तक या तो यह case हो सकता है कि source रुका हुआ है और listener source की तरफ मुव करता है अच्छा यह पैदल भी हो सकता है हो सकता है कि लिसनर किसी रिक्षा में, किसी कार में, किसी साइकल पर, किसी मोटर साइकल पर बैठा हुआ है यह तो हो सकता है लिसनर आप हैं और एम्बूलेंस गुजर रही है करीब से मुम्किन है एक आमिलेस आप InGenき आपकी गले में दाखिल हुई है ? आप उसरफ मोटर साइकल पर बेठे, आप एप एमूलेस की तरफ आप मूव करते। आप ऋप धाने ओडिहारे है और सामने से एमॉलेस आ रहे है ऐमुलेस रुकी हुए है और आप इससे दूर अठने हैं यानि दूर की तरफ भाग रहा है याप बाइक की ओपर बैटने हैं और बाइक का रूफ इस तरफ है तो आप दूर जा रहे हैं इससे एक कैसी हो सकता है तो दो केसिस तो यह हो गए when listener is moving to the static source when listener is moving away from the static source या दो केसिस और हो सकते हैं कि listener अपनी जगा पर रोका हुए ambulance इसकी तरफ move करती है ऐसे तो इसे हम कहते हैं कि when source is moving to the static listener या source ये भी हो सकता है कि आप रुके में ambulance का रुप इस तरफ है और ambulance यू चली जा रही है तो अब ambulance जा रही है आगे की तरफ और उसमें से आवाज आ रही है मुसलसल और वो आवाज आप सुनना है तो मैं sources moving away from the static listener तो चार केसिस हो गए या तो listener source की तरफ जाए या listener source से दूर जाए या source listener की तरफ जाए या source listener से दूर जाए चार केसिस या दो केसिस और यह होते है कि दोनों एक तूरज से की तरफ आए या धोनों एक दूसरे से दूर जाए अच्छा और अवास उससे जाहर है आवास पर कुछ चेंड आता है आपने महसूस किया होगा कि आप एक जगा रुकिया हो और कोई अम्टलेंस आपकी तरफ आ रही है तो उसका जो सिगनल होता है उसकी आवास में आप एक वेरियेशन एक तबदीली महसूस करते हैं मैं ये लिंक आपको फरवर्ड कर दूँगा जिसमें आप इस आवास की तबदीली को बाकादा महसूस कर सकेंगे तो ये जो तबदीली होती है जो सोर्स या लिसनर की हरकत की वज़ा से आवास में एक तबदीली महसूस होती है बैसे कर यह आवाज की frequency में तबदीली होती है इस frequency या pitch में जो तबदीली motion of the source या listener की विज़ा से होती है इसे doctor effect कहते हैं और यह जैसे कि मैं आप से बात कर चुका कि यह effect discover किया था doctor ने तो अब चार cases होते हैं इसके मैं इसमें से आज case one discuss कर रहा हूँ अच्छा यह case one इसे अपनी आसानी के लिए मैंने नाम दे यह नहीं कि आप यह फर्स कर लें कि case one का मतलब यह होता है जो मैं आभी लेख रहा हूँ when listener is moving to the source in rest यह case है ठीक है तो अब मैं इस case को demonstrate करने लगा हूँ तो पहले सबसे पहले जब आप doctor effect लिखेंगे तो इसकी definition लिखेंगे heading डानेंगे doctor effect और पहले उसकी heading लिखेंगे और वो heading क्या हो जाएगी के apparent apparent का मतलब क्या होता है जाहरी change in the frequency fr मैंने लिखा है आपने पूरा लिखने है frequency के अपचे of the sound s-o-u-n-d sound due to the motion of source or the listener is called doppler effect okay, okay, I write this because I am that when I write the speed of my speech is more than the way you can write yourself this is useful that I am saying that you can write easily okay, this is doppler effect apparent change in the frequency or pitch of sound due to the motion of source or the listener is called doppler effect okay, there are 4 cases which we are doing case 1 when the listener is moving to the source in rest okay, now what do we do first we will demonstrate this case demonstrate I will I will create a source I will create a source source of sound that is the source which is the sound produce for the speaker and the súbeer do the sound which is the whining which is, you can have to choose 3.32 3. 3.40 आम तोर पर बुक्स में मेरे खार में 340 ली जाती है किस वर ऐसे ली जाती है वो बाद में कभी देख लेंगे तो ये सोर्स में से जो सिगनल जा रहा है उसकी स्पीड ये है और स्पीड औफ सोर्स वी एस मैंने इसका नाम लिख दिया ये कितनी है जीरो क्यों लिखा मैंने जीरो मैं इस लिसनर को रेस्ट में दिखा देता हूँ ठीक है ये लिसनर इस वर रेस्ट में रुक आ हूँए तो मैं कहता हूँ लेट फिर्स अब ये केस डिस्क्राइब करूँगा लेट a sound signal of speed V is emitted from the source in rest let a sound signal of frequency F and speed V is emitted from the source in rest अच्छा मैंने फिर्स किया है कि यह जो आवास का signal है इसकी speed V है और इसकी frequency है F then F is equal to sorry V is equal to F lambda से इसकी speed को जाहिर किया जा सकेगा ठीक है यह तो एक generalized equation है जो कि हर sound signal और हर wave पर apply की जा सकती है और इसी से अगर मैं further इसको solve करूँ तो यह equation और कैसे लिख सकते हैं V is यह F इदर ले आते हैं ठीक है अच्छा अब यह F इदर आ गया और lambda की case में अगर मैं इसे लिखना चाहूँ तो lambda के लिए अगर मैं equation को solve करूँ तो यह यह आ रहे हैं अच्छा अब फर्स किया कि यह जो source है यह जो listener है यह move करता है यह जो listener है यह इसकी तरफ move करता है वैसे तो नाउ लेट दी लिस्नर moves to the source with a velocity vl अच्छा अब यह मैं फर्स करता हूँ कि यह आदमी इसकी तरफ move करता है इसकी speed vl हो जाता है अच्छा अब यह case explain करना जरूरी है थोड़ा सा कि फर्स करें यह एक आदमी है और यह move करता है इस तरफ इसकी speed है 3 meters per second यानि v अच्छा अब दूसरा आदमी यह खड़ा हुआ है ठीक और यह भी skating board के उपर है यह रुकाव अपनी जगा जब यह इसकी तरफ move करेगा तो इस आदमी को लगेगा इस आदमी को लगेगा कि इसकी speed 3 meters per second है जो कि actual इसकी speed है अब फर्स करो कि यह 3 meters per second की speed से यह जा रहा है और उसी time पर यह 1 meters per second की speed से इधर आ रहा है अब यह दोनों जा रहे है ऐसे ठीक है तो क्या लगेगा यह नहीं यह देखो कि यह यह दोनों ही move करें जब दोनों move करें तो इसे यह लगेगा कि इसकी speed 3 meters per second नहीं है कि इसकी अपनी स्पीड जो है ये भी इससे मैसूस होगा कि उसकी स्पीड है तो इसे टोटल मैसूस होगा कि इस आदमीं की स्पीड है 3 प्लस 1 यानि कि 4 मीटर स्पर सेकंड वो बच्चे जिन्होंने ट्रेंस पर ट्रेवल किया हुआ है जब उनकी अपनी ट्रेंस पर ट्रेंस तो लगता है कि दूसरी वाली ट्रेन बहुत ज्यादा तेजी से मूव कर रही है क्योंकि उनकी अपनी स्पीड में उसमें आड़ हो रही होती है और दूसरी ये बात आप महसूस करते हैं उस जगा पर जैसे के मैट्रो में आपने देखा है कि अलेवेटर्स लगे हुए आप उस पर खड़े हो जाते हैं वो मूव करता है उपर तो जिस विए आप उपर मूव करें दूसरा आप महसूस होता है नीचे की तरह होता है कि जब दोनों ऑब्सर्वर एंड सोर्स दोनों ही मूव कर रहे हो तो उनको एक दूसरे की स्पीड थोड़ी ज्यादा महसूस होती है यानि होता है कि इसकी स्पीड और इसकी स्पीड यानि ये वाली स्पीड और ये वाली स्पीड दोनों आपस में एड हो जाती है तो ये वी और अगर इसकी स्पीड करना में वी एल लग दूँ तो करना क्या है मैंने कि इस वी में इस वी एल को एड करना है अब हो क्या रहे आवाज का signal है वी उसी वक्त ये आदमी इस तरफ मूफ करना शुरू कर देता है और इसकी स्पीड हो जाती है वी एल्फ तो as the whole दोनों की स्पीड में बजाहर बजाहर इस observer को ये महसूस होगा कि आवाज की रफ्तार में थोड़ा सा इजाफा हो गया है तो apparent velocity में उसे change महसूस होता है तो अब जो ये मैंने लिखा now let the listener moves to the source with a velocity vl and he observes apparent velocity v dash यनी v dash अब उसे बजाहर क्या लगेगा कि sound signal v में जो इस आदमी की अपनी velocity है वो add हो गई है तो बजाहर उसे लगेगा कि total velocity of the signal sound signal में इजाफा हो गया है अब मुसीबत क्या है क्योंके speed change हो गई और हम कहते हैं कि v is equal to f lambda होता है तो अगर speed change हो गई तो फिर कोई a factor constant रहेगा दूसरा factor भी change हो जाएगा तो इसलिए hence अब मैं ही अहाँ एक मिन्ट मैं इसे लगा दूँ पहले hence the apparent change in frequency is also observed क्योंके तीन factors में से एक factor change हो गया तो कोई एक factor constant रहेगा एक दूसरा भी change हो जाएगा त्याज़ा v is equal to f lambda में क्योंके velocity change हो गई है तो फिर frequency भी change हो जाएगी यहाँ इस जगा पर v dash की value रख देते हैं v dash की value जो भी हमने लिखी तो वह है v plus vl यह आगई यहाँ और यह आगया f dash अच्छा और यह into lambda अब मैं क्या करता हूँ इस f dash को इदर ले आता हूँ तो v plus vl over f dash is equal to lambda यह खाली हो गया अब यह आगई equation 2 अब equation 1 के अंतर आप देखें कि हमने यह चीज लिखी थी lambda is equal to v over f और अब क्या आ रहा है हमारे पास source की तबदीली की वज़े, source की हरकत की वज़े से lambda की value आ रही है v plus vl over f dash तो अब मैं दोनों की left side में क्योंकि lambda है तो मैं इस जगा पर इसकी value रह रह देता हूँ by substituting value in equation 2 मेरे पास आना था v plus vl divided by f dash is equal to v over f ठीक है यह lambda की जगा मैंने इसकी value equation 1 में से लिख दीए अच्छा आप मैं क्या करता हूँ के cross multiply में यह f dash जो है इसे मैं उदर ले जाता हूँ और इन दोनों factors को इदर ले आता हूँ तो मेरे पास क्या रहेगा यह f नीचे है v plus vl यह f इदर नीचे है उदर जाकर यह उपर आ जाएगा और यह f dash multiply होगा इस v से तो यह f dash into v आ जाएगा इस v को यहाँ multiply हो रहा है गर मैं equal के इदर ले आँ तो यह हो जाएगा f dash और v यह v क्योंकर multiply हो रहा है इसे मैं equal के इदर ले आता हूँ तो यह हो जाएगा v upon vl divided by v और यह f as it is आ गया और करके मैं इसे कैसे लिख सकता हूँ v plus vl divided by v into f अच्छा अब यह f dash क्या है f dash है apparent change in frequency frequency में जाहिरी तबदीली f क्या चीज है actual frequency वो जो शुरू में थी न आवाज के signal की अब हरकत की वेज़े से क्या होगा बताओ यह जो factor है यह v plus vl divided by v इसका आंसर वन से बढ़ा आएगा या वन से छोटा आएगा तो यह आंसर आएगा वन से बढ़ा अच्छा वन से बढ़ा क्यूं आएगा इसलिए कि जिस जो factor यहां लिखा है उसी factor से डिवाइड करें अगर v over v लिखा होता तो answer 1 आ रहाता लेकिन उपर वाले factor में कुछ add हो रहा है जब कुछ add होगा तो ऊपर वाले factor नीचे वाले factor से बढ़ा होगा क्यूंकि numerator denominator से बढ़ा है तो यह answer 1 से बढ़ाएगा और जो 1 से बढ़ाएगा तो f से multiply होगा f कौनसी frequency है हरकत से पहले की frequency तो f जब 1 से बढ़े number से multiply होगा तो जो निया answer आएगा वो f से तो बढ़ाई होगा इसलिए मैं कह सकता हूँ कि f dash is greater than f ठीक है तो इसका मतलब है कि apparent frequency यानि f dash actual frequency से ज्यादा होगी कि hence we conclude that अच्छा क्या conclude करते हैं क्या नतीजा में निकालते हैं कि by the यानि हम यह नतीजा निकालते हैं कि hence due to the motion of listener the apparent frequency of the sound signal is increased ठीक है यह है पहली application of doppler effect ठीक है तो यह आप doppler effect उसकी definition और उसका पहला case लिखके और submit कर दीजिगा यह पहला assignment होगा मुझे चार cases करने तो अब दूसरी class में फिर दूसरा case discuss करने के बाद तीसरी में हम दोनों एक साथ discuss कर देंगे तो पहले case में मैंने इसकी बात की है जिसमें object move करता है ठीक है listener move करता है किस की तरफ static source की तरफ और इसके बाद के cases में यह discuss करना है जबके कौन move करता है source move करता है static listener की तरफ ठीक है पिटा thank you thank you very much यह लिख दीजिगा और फिर मुझे submit कर दीजिए इंशाला फिर उलाखात होगी अलाफिस